So hello everyone LT Foods के क्वार्टर वन के रिजल्ट आ चुके हैं एंड कंपनी ने डिविडेंड भी अनाउंस किया है। आगे बताती हूँ इस वीडियो में। पहले देख लीजिए यहाँ पर एल टी फूड्स की टोटल इनकम। आप देखेंगे ये one lakh seventy eight thousand eight hundred eighty two से two lakh eight thousand eight hundred generate हुई है, मतलब इंक्रीजिंग फेज में रही है ईयरली बेसिस में। एंड क्वार्टरली बेसिस में ये two lakh nine thousand one hundred seventy three से डिक्रीज हो गई है, two lakh eight thousand eight hundred हो गई है। आगे टोटल एक्सपेंसेस खर्चे इनके one lakh sixty two thousand one hundred ninety one से one lakh eighty nine thousand thirty हो गए हैं, खर्चे यहाँ पे बढ़ गए हैं। क्वार्टरली बेसिस में one lakh eighty nine thousand eight hundred forty six से ये डिक्रीज हो गए हैं, one lakh eighty nine thousand thirty हो गए हैं इनके टोटल एक्सपेंसेस। सो डायरेक्टली यहाँ पे बात कर लेते हैं टोटल कॉम्प्रिहेंसिव इनकम की। आप देखेंगे ये फोर्टीन थाउजेंड वन हंड्रेड नाइन्टी से फिफ्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड फिफ्टीन हुई है, मतलब इंक्रीजिंग फेज में रही। लेकिन क्वार्टरली बेसिस में fifteen thousand eight hundred forty one से ये थोड़ी डिक्रीज हो गई है, फिफ्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड फिफ्टीन हो गई है। सो ओवरऑल देखा जाए यहाँ पर रिजल्ट इनके क्वार्टरली बेसिस में तो ज़्यादा खास नहीं रहे, लेकिन ईयरली बेसिस में प्रॉफिट इनका सही जनरेट हुआ है, सो ईयरली बेसिस में रिजल्ट बढ़िया रहे। अर्निंग पर शेयर भी आप देखेंगे, अर्निंग पर शेयर तो यहाँ पे क्वार्टरली बेसिस में भी एंड ईयरली बेसिस में भी इंक्रीजिंग फेज में रहा। आप देखेंगे यहाँ पर 3.96 से ये 4.41 हो गया है एंड 4.28 से क्वार्टरली बेसिस में भी इंक्रीज हुआ है, 4.41 हुआ इनका earning per share. And guys company आपको 0.50 रुपीज़ का डिविडेंड प्रोवाइड कर रही है, मतलब यहाँ पर अगर आपके पास एक शेयर, दो शेयर है इसके, तो एक रुपये आपको डिविडेंड मिलेगा। एंड इसकी जो रिकॉर्ड डेट है ये है सिक्स्थ ऑफ अगस्त और ये आपके अकाउंट में ये डिविडेंड थर्टी डेज के अंदर क्रेडिट हो जाएगा। अभी तो यहाँ पे गिरावट चल रही है, so guys at your own risk आप लोग इसे होल्ड करने का सोच सकते हैं, क्योंकि ज़्यादा कंपैरिजन ईयरली बेसिस में होता है, सो उस हिसाब से तो रिजल्ट सही रहे, बढ़िया रहे।